हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, NOWLEDGE FOR LIFE GROUP में आपका हार्दिक स्वागत है। वेलकम। तो दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने वेतनमान से संबंधित जो बातें थी उनको क्लियर किया था और आज हम वेतन का निर्धारण किस तरह से किया जाता है उनकी हम यहाँ चर्चा करेंगे कि वेतन एवं भत्ते जो प्राप्त करने की शर्तें हैं और फिर उसके बाद में जो नवीन नियुक्ति है उस पर वेतन निर्धारण किस तरह से होता है, इसके लिए हम आज चर्चा करेंगे। उससे पहले दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और फ़ायदेमंद होने वाला है तो इसको शेयर करें और इसी तरह से अच्छे-अच्छे और बढ़िया और <clears throat> मोटिवेशनल साथ ही साथ नॉलेजफुल वीडियो बनाते रहें तो चैनल को दोस्तों लाइक भी करें। तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं। <clears throat> तो दोस्तों, वेतन और भत्ते प्राप्त करने की क्या शर्तें हैं? जो भी राज्य कर्मचारी है अपने पदभार ग्रहण करने की दिनांक से नियमानुसार पद का वेतन और जो भी देय भत्ता है वो प्राप्त करेगा, यह नियम है। किंतु यदि पदभार मध्याह्न पश्चात करता है तो वह अपना वेतन अगले दिन से प्राप्त करना प्रारंभ करेगा तथा जैसे ही जैसे ही वह उन सेवाओं को करना बंद कर देगा तो उसे वेतन भत्ता मिलना भी बंद हो जाएगा। यह नियम 22 है। तो दोस्तों <clears throat> एक वेरी इंटरेस्टिंग और वेरी इंपॉर्टेंट, कभी भी मध्याह्न पश्चात यदि आप ज्वाइनिंग करते हो तो वह अगले दिन से वेतन भत्ता माना जाएगा, अगले दिन से आपकी सैलरी मानी जाएगी। तो प्रयास करें कहीं भी आप ज्वाइनिंग करें तो मध्याह्न पूर्व ही करें, मध्याह्न पश्चात न करें। नेक्स्ट दोस्तों, नवीन नियुक्ति पर वेतन का निर्धारण। नवीन नियुक्ति पर एक व्यक्ति राजकीय सेवा में आया, वेतन जो मैट्रिक्स है और लेवल पर नियुक्त किया गया तो वह सरकार द्वारा समय पर विहित किया गया वेतन प्राप्त करेगा, परंतु उसके द्वारा धारित पद पर सक्षम अधिकारी द्वारा स्वीकृत वेतन से अधिक नहीं होगा। जो भी सक्षम अधिकारी है उस पर जो वेतन मिल रहा है उससे अधिक नहीं होगा।
राज्य की स्वीकृति, सरकार की जो स्वीकृति है उसके बिना किसी विशेष या व्यक्तिगत वेतन सरकारी कर्मचारी को देय नहीं होगा। तो यह नियम 24 है, ये वाला दोस्तों नियम 22 था। साथ ही साथ यदि कोई प्रोबेशन प्रशिक्षणार्थी है, ऐसी दरों पर जो सरकार द्वारा समय समय पर विहित की जाएं, एक स्थिर पारिश्रमिक प्राप्त करेगा। वो बदलती रहती हैं, हमारे समय काफ़ी कम मिलती थी प्रोबेशन वालों को। फ़िलहाल जो व्याख्याता पद पर हैं उनको सत्ताईस हज़ार नौ सौ नब्बे, लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये मिल रहे हैं। हमको चौदह पंद्रह हज़ार रुपये, फिर वो बढ़ गए थे अठारह हज़ार, इस तरह से मिल रहे थे। सफलतापूर्वक परीक्षा परिवीक्षा की अवधि को पूर्ण करने पर उसे वेतन मैट्रिक्स के लेवल के जो भी प्रथम प्रकोष्ठ है उस प्रथम प्रकोष्ठ का वेतन अनुज्ञात हो जाएगा। जो भी प्रथम प्रकोष्ठ है उसका वेतन अनुज्ञात हो जाएगा। प्रशिक्षण काल आदि में वेतन सेवा नियम के अंतर्गत प्रशिक्षण अवधि को कर्तव्य की के में समझा जाने पर किसी भी राज्य कर्मचारी को ऐसा स्वीकृत किया जा सकता है जिसे सरकार न्यायोचित परंतु किसी भी परिस्थिति में वह वेतन से अधिक नहीं होगा। ठीक है, प्रशिक्षण काल है, वेतन है, से, सेवा नियम है, प्रशिक्षण अवधि है, स्वीकृत किया जाएगा परंतु जो उसका वेतन है उससे अधिक नहीं होगा। वही नियम 25 है। और वह ड्यूटी के अंतर्गत कोई अन्य कार्य प्राप्त करता है, वेतन से अधिक नहीं होगा, जिसे राज्य कर्मचारी यदि नियम सात क के अधीन ड्यूटी के अंतर्गत अन्य कार्य यदि रहता प्राप्त करता है तो सरकार न्यायोचित किसी भी परिस्थिति में, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, चाहे एक्स्ट्रा वर्क कर रहा हो, तो भी दोस्तों उसको एक्स्ट्रा सैलरी, एक्स्ट्रा पेमेंट यानी जो उसका मूल वेतन है उससे अधिक देय नहीं होगा, अधिक देय नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, यदि राज्य कर्मचारी आवश्यक रूप से नियम के नीचे दी गई टिप्पणी नवीन जो भी नियुक्ति पदस्थापन प्रतीक्षा में रखा जाता है तो वेतन एवं भत्ते का अधिकारी होगा।
राज्य सरकार आवश्यक नियम से टिप्पणी नियुक्ति नवीन पदस्थापन आदेशों की प्रतीक्षा में रखा जाता है, यानी दो साल हो गए उसके और फिर पदस्थापन आदेशों की तो उसे वेतन एवं भत्ते वह पुराने पद पर कार्यभार छोड़ने पुराने वेतन और भत्ते का अधिकारी है जो वह पुराने पदभार पर कार्यभार छोड़ने पर प्राप्त कर रहा था। उसे वाहन भत्ता और यात्रा भत्ता तथा आवेदों आदेशों की प्रतीक्षा अवधि में जो भत्ता है वह नहीं मिलेगा। तो ये कुछ भत्ते एक्स्ट्रा हैं जिसे वाहन भत्ता है, स्थायी यात्रा भत्ता है और नियुक्ति की आदेशों में जो भी भत्ता है वह दोस्तों दे नहीं होगा। दृष्टांत क्या है कि सिंचाई विभाग जयपुर में कार्यरत श्री कै को ग्यारह नौ उन्नीस सौ निन्यानवे से तीस ग्यारह उन्नीस सौ निन्यानवे तक आदेशों की प्रतीक्षा में रखा गया। यानी लगभग ये मानिए ग्यारह नौ से लेकर तीस ग्यारह, तो लगभग दो महीने हो गए दोस्तों, ठीक है, दो महीने से कुछ ज़्यादा ही हो गए। तो जो श्री क है उक्त पद पर बारह हज़ार रुपये मासिक वेतन, उसके साथ महंगाई भत्ता तथा नियमानुसार मासिक किराया भत्ता, शहरी भत्ता प्राप्त कर रहे थे जो भी हैं। तो चूँकि तीस दिन से अधिक अवधि के लिए आदेशों की प्रतीक्षा में वित्त विभाग की सहमति से ही वह रखा जा सकता है, तीस दिन की अवधि से ही है, अतः इन्हें सक्षम सहमति से ग्यारह नौ निन्यानवे से तीस ग्यारह तक वही वेतन भत्ते दिए जाएंगे जो दस नौ उन्नीस सौ निन्यानवे को प्राप्त कर रहे थे। दस नौ उन्नीस सौ निन्यानवे को प्राप्त कर रहे थे वही भत्ते ही दिए जाएंगे। तीस दिन की अधिक अवधि आदेशों की प्रतीक्षा में वित्त विभाग की सहमति से ही रखा जाता है, ठीक है। परंतु दोस्तों कंडीशन क्या है कि परिवीक्षा अवधि पूर्ण होने के पश्चात वेतन निर्धारण नवीन नियुक्ति के पश्चात होगी। तो ये ऊपर वाले में दोस्तों साफ-साफ स्पष्ट दे रखा है कि यदि कोई कर्मचारी है, सिंचाई विभाग में है और उसे बारह हज़ार रुपये मासिक वेतन ये मिल रहा था पहले से ही, तो दोस्तों किसी कारणवश यदि उसको टाइम लग गया है, तीस दिन की अवधि से अधिक है, तो वित्त विभाग की सहमति से ही रखा जा सकता है इस प्रतीक्षा में। तो सक्षम सहमति से दोस्तों उसको वही वेतन भत्ता मिलेगा जो पहले से वह प्राप्त कर रहा था। अर्थात यह प्रतीक्षा में जो नुकसान है वो कर्मचारी का ही हुआ।
परि प्रोबेशन में पूर्ण हो गई होने के बाद प्रशिक्षणार्थी सुसंगत लेवल पे मैट्रिक्स में वेतन नियत परीक्षा विधीन प्रशिक्षणार्थी को परिवीक्षा अवधि सफलतापूर्वक पूरी करने पर पे मैट्रिक्स लेवल पहले सेल में न्यूनतम वेतन अनुज्ञात किया जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई भी कनिष्ठ लिपिक है, राज्य सेवा के प्रथम नियुक्ति पर है, उसे परिवीक्षा प्रशिक्षण अवधि में दो वर्ष तक लेवल पाँच में प्रारंभिक वेतन प्रथम सेल की राशि ऋण बीस हज़ार जो आठ सौ है, मूल वेतन देय हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार यदि कोई कर्मचारी पूर्व से ही राजकीय सेवा में है तो उसे सीधी भर्ती से वह नियुक्त है तो ऐसे सरकारी कर्मचारी जो पहले से ही राज्य सरकार की सेवा में है, उच्चतर पद में नियुक्त किया जाता है तो उससे वेतन आहरित का विकल्प दिया जाता है। और जो परिवीक्षा अवधि है, जो परिवीक्षा अवधि है दोस्तों, उसमें सफलतापूर्वक पूरी करने पर उसका वेतन परिवीक्षा प्रशिक्षण अवधि के दौरान देय वेतन वृद्धियों सहित नए पद के लेवल के पे मैट्रिक्स के समान सेल में, यदि समान सेल में नहीं हो तो अगले सेल में नियत किया जाएगा। तो ये दोस्तों उनकी कंडीशन है जो जो दोस्तों पहले से ही आपके राजकीय सेवा में है तो उसको पूर्व पद के जो लेवल के वेतन के समान विकल्प उसको किया जाता है। और साथ ही साथ इसमें यह समझने वाली बात है कि सफलतापूर्वक उसने पूरी कर ली वेतन परिवीक्षा प्रशिक्षण अवधि के दौरान जो भी देय वेतन वृद्धियाँ सहित नए पद के लेवल के पे मैट्रिक्स के समान सेल में, जो भी नए पद के पे मैट्रिक्स के समान सेल में और यदि समान सेल में नहीं हो तो अगले सेल में नियत किया जाएगा। जो भी अगला सेल है उसमें नियत किया जाएगा। एक उदाहरण के द्वारा यह समझा रखा है कि एक द्वितीय श्रेणी अध्यापक की नियुक्ति सीधे ही तृतीय श्रेणी थर्ड ग्रेड से सेकंड ग्रेड में आ गया तो और एल टेन में उसको पैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्राप्त हो रहे थे। द्वितीय श्रेणी में एल ग्यारह है और उसके प्रथम सेल में न्यूनतम सैंतीस हज़ार आठ सौ मूल वेतन स्वीकृत होगा। प्रथम सेल में है, जैसे ही उसका प्रोबेशन कंप्लीट हो जाएगा उससे पहले उसको पैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये वह मिलते रहेंगे।
ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से यह हमने आ, कुछ पॉइंट्स पढ़ लिए हैं। अगले पॉइंट्स में हम और क्लियर करेंगे, अगले जो वीडियो में हम अगले और पॉइंट्स क्लियर करेंगे। तब तक स्वस्थ रहें और मस्त रहें। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और बेल आइकन को भी आप दबाएं और नए नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.